हलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में फिर से एक बार और मैं सुमन सिस्टर आज की वीडियो में हम बात करेंगे उल्टी से सम्मधित इंजेक्शन के बारे में तो जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये हैं इंजेक्शन ओंडम यान इंजेक्टिंग में बहुत जल्दी रिलिफ मिलता है बहुत जल्दी फाइदा होता है अगर आप टैबलेट लेके ठक चुके हैं तो इस तरह से ये इंजेशन आप यूज में ले सकते हैं पट मैं आपको इस चीज़ बता दो कि आप बिना डॉक्टर के प्रिस्किप्शन क इस इंजेशन का यूज ना करें बट ये इंजेशन बहुत ही इफेक्टिव होता है उल्टी के लिए बहुत ही जल्द इसका रिलीफ मिल जाता है जिसको भी उल्टी से परिशानी है और इसको बहुत है और ये दिखिए यहां पर ये 2 ml का है 2 cc इसके अंदर इंजेशन है के अंदर और यहां पर दिखिए इसकी एक्सपारिट डेट लिखी विए तो ये बहुत ही विचारनी है कि आप जब भी कोई मैडिकल से मैडिशन लेते हैं तो उसकी एक्सपारिट डेट जरूर चेक कर लें और यहां पर इसकी MRP रेट भी ज्यादा नहीं है और इसकी MRP र राम है डॉप्टर और जितने भी हॉंस्पीटर में पेशनट होते हैं उनमें यी कॉंड़ी के खिरांस का उपने हैं तो यहां पर देखिए कास्की एंप्यूल है और कास के अंदर ही आता है यह इंजिशन और इंजिशन हमसा काच के आंपुल मिं आते हैं कि प्राब नहीं होते हैं तो यहां पर दीकिए यह इंजेशन मेरे हाथ में हैं und कि अधी हैं कि तरफ कब जाते हैं जब हमें टैबलेट फाएदा नहीं करते हैंandra डॉक्टर हमें ही लगाते हैं डॉकटर घुचार घुट्टे होते हैं बढते होनेके बाद में डॉक्टर इसी इंग्जेशन को लगाते हैं इसी इंग्जेशन से आपको बहुत ज़ल्दे रिलिक मिल जाता है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी बोड़ी में इंफेक्शन जादा बढ़ जाता है infection जादा होने के वज़े से बीमारी जादा बढ़ जाने के वज़े से tablet हमें हमारी body पे असर नहीं करती है और हम बहुत जादा हताश और परेशान हो जाते हैं तो ऐसे में जब हम hospital के तरफ रुख करते हैं अब hospital में हमें जब injection लगाया जाता है उल्टी के लिए तो वो injection अंडर सेट्रॉन अंडम ही है और यह injection बहुत ही powerful है 2 ml का injection है यह और इससे उल्टी में बहुत जल्दी राहत मिलती है तो वैसे तो यह injection आप डॉक्टर के prescription से या डॉक्टर के सलापर ही लगाएं बट आज के समय में हमें हर चीज की knowledge और जानकारी होना चाहिए इसी समद्ध मैंने यह वीडियो आपको शेयर किया है वीडियो अच्छा लगे फ्रेंटर वीडियो को आप शेयर जरूर करें कॉमें को में कॉमें करके जरूर बताएं कि आपको मेरी जानकारी कैसे लगी और आज के समय में हर व्यक्ति मेडिया से जुड़ा हुआ है और हर व्यक्ति को हर चीज की knowledge है हर पढ़ाई कराबा इंसान है तो हर चीज के बारे में हमें knowledge होना बहुत जरूरी है कि कौन सी injection का किस तरह से यूज करा जाता है ताकि हमें कहीं पे भी कोई परिशानी ना आये सी से related मैं आपसे वीडियो शेयर करती हूं चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में